Uttarakhand के देहरादून स्थित हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी को Supreme Court ने नोटिस जारी किया है। हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी के कुछ छात्रों ने दरअसल Supreme Court में याचिका दाखिल कर यूनिवर्सिटी पर धोखाधड़ी और फर्जी डिग्री देने का आरोप लगाया है। Supreme Court ने यूनिवर्सिटी के संरक्षक और Essel group के चेयरमैन Subhash Chandra से भी जवाब मांगा है।
देहरादून की हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी के छात्रों की याचिका पर Supreme Court ने यूनिवर्सिटी को नोटिस जारी किया है। Supreme Court ने हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी के चांसलर, यूनिवर्सिटी के संरक्षक Subhash Chandra, Uttarakhand सरकार, केंद्र सरकार, यूजीसी, जी लर्न लिमिटेड और सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को आठ हफ्तों में जवाब देने के लिए कहा है। याचिका में आरोप लगाया गया है कि हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी ने देश के हजारों छात्रों को बिना मान्यता प्राप्त कोर्स में दाखिला देकर धोखाधड़ी की है। याचिका के मुताबिक यूजीसी से मान्यता नहीं होने के बावजूद बीएससी एनिमेशन के कोर्स में छात्रों को गलत जानकारी देकर दाखिला दिया गया।
ये पिटीशन कुछ स्टूडेंट्स ने फाइल करी थी कि भाई हमको इस तरह से चीट किया जा रहा है, सारे कानून और रूल्स का उल्लंघन करके ये लोग एक कमर्शियल पूरा ऑपरेशन चला रहे हैं। उस पर Supreme Court ने यूनिवर्सिटी को, स्टेट को, यूजीसी को, Subhash Chandra को, इन सब को नोटिस इशू किए हैं।
छात्रों का आरोप है कि नियम के मुताबिक यूनिवर्सिटी दूसरे राज्यों में सेंटर्स या ब्रांचेज नहीं खोल सकती है, लेकिन यूजीसी से बिना अनुमति लिए यूनिवर्सिटी ने देश के सत्रह राज्यों में अपने सेंटर्स खोल लिए, जिसमें हजारों छात्र पढ़ाई कर रहे हैं। छात्रों की मांग है कि हजारों छात्रों के करियर को बचाने के लिए हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी पर कार्रवाई होनी चाहिए।
यूजीसी रेगुलेशंस में भी ये लिखा है कि कोई भी यूनिवर्सिटी अगर स्टेट से बाहर कोई सेंटर बनाती है या अपने मेन कैंपस से बाहर कोई सेंटर बनाती है और वहाँ से कुछ डिग्रीज वगैरह इशू करती है तो उसको यूजीसी की परमिशन लेनी पड़ेगी। इन्होंने कोई परमिशन नहीं ली।
हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी की शुरुआत साल 2005 में हुई थी, जिसके पहले चांसलर एसएल और जी ग्रुप के चेयरमैन Subhash Chandra को बनाया गया। Subhash Chandra अभी यूनिवर्सिटी के संरक्षक हैं। इससे पहले भी कई बार यूनिवर्सिटी पर छात्रों के साथ धोखाधड़ी करने के आरोप लग चुके हैं। यूनिवर्सिटी के खिलाफ वहां के छात्र धरना प्रदर्शन करने से लेकर Uttarakhand के मुख्यमंत्री हरीश रावत तक से इंसाफ की गुहार लगा चुके हैं। Gopal Krishna, news world India, Delhi.
छात्रों के लगाए गए आरोप और Supreme Court के नोटिस पर हमने ईमेल भेजकर हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी और उसके संरक्षक Subhash Chandra से प्रतिक्रिया मांगी थी। अपने जवाब में यूनिवर्सिटी ने सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। हिमगिरी जी यूनिवर्सिटी का कहना है कि यूनिवर्सिटी पर लगाए गए सभी आरोप गलत और आधारहीन हैं। यूनिवर्सिटी का Uttarakhand के बाहर और भीतर किसी तरह का स्टडी सेंटर और ऑफ कैंपस नहीं है। फर्जी डिग्री के आरोपों पर यूनिवर्सिटी का कहना है कि किसी को भी फर्जी डिग्री नहीं दी गई है। यूनिवर्सिटी न्यायपालिका में पूरा भरोसा रखती है।